हाय गाइस, इस वीडियो में मैं आपको इस dell के वायर्ड ऑप्टिकल माउस का अनबॉक्सिंग दिखाने वाला हूं और रिव्यू करके बताने वाला हूं। और चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। एंड मेरा नाम है अमन तिवारी और आप देख रहे हैं Technical Galaxy चैनल। ये mouse optical MS116 USB wired optical mouse है। इसका जो बॉक्स है वो ये है और इसका mouse जो है वो ये है। इसको मैंने 3 महीने तक टेस्ट किया है। तो ये जो है dell का लोगो है इसका लेफ्ट साइड में, और यहाँ पे ऑप्टिकल माउस लिखा है। यहाँ पे ये इमेज बनी हुई है पूरी उसकी माउस की, और ये 3 इयर्स वारंटी के साथ आता है। मैंने इसे ऑनलाइन अमेजोन से परचेज किया था और नीचे इसका मॉडल नंबर लिखा है जो अभी मैंने आपको बताया था, MS116। Authenticity code, ये जो है वो ऑथेंटिसिटी कोड है दिया हुआ है। इसको स्क्रैच करने पर ये पूरा कोड दिखने लगेगा। तो मैंने इसको अभी स्क्रैच नहीं किया है। ये एक USB mouse है। तो इस साइड में कुछ फीचर्स दिए हुए हैं, सॉरी फीचर्स नहीं, कुछ डिटेल्स दी हुई है। और यहाँ पे सब चाइनीज़ में लिखा हुआ है, इंग्लिश में लिखा हुआ है, थोड़ा मिक्स है सब। यहाँ पे चाइनीज़ में लिखा हुआ है पूरा, ज़्यादा कुछ नहीं है इसके ऊपर। इसके अंदर भी एक बॉक्स आता है, मैं आपको वो खोल के बता देता हूँ। ये बॉक्स है, इसके ऊपर भी ये dell दिया हुआ है, ये माउस का आइकॉन बना हुआ है, वेक्टर आइकॉन पूरा ये इसमें आया था, इसमें इस पन्नी में आया था, वो इंस्ट्रक्शन मैनुअल है। तो अब हम इन्हें साइड करके और माउस पर आ जाते हैं। तो अब हम माउस पर आते हैं। तो माउस में जो बेसिकली कीज़ होती हैं वो ही हैं, लेफ्ट राइट कीज़ और मिडिल की, ये स्क्रॉल व्हील। तो ज़्यादा कुछ नहीं है इसमें बताने को। इसमें बैक साइड में ये ऑप्टिकल सेंसर है और ये नीचे जो है पैड्स दिए हुए हैं ताकि आप अच्छे से चला पाएँ। और इसकी केबल जो है वो केबल एक नॉर्मल केबल है, रबर कोटेड है और ये USB type है। इसे मैंने अपने इस माउस पैड पे या और टेबल पे भी चला के देखा है तो ये अच्छा काम करता है, टेबल पे भी और दूसरी जगह भी, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आपके पास माउस पैड नहीं है तो भी। और इसे मैंने अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट करके तो चलाया ही है, साथ ही साथ मोबाइल में भी कनेक्ट करके चलाया है। तो मोबाइल में कनेक्ट करने के लिए आपको एक ये OTG connector लगेगा। मेरे पास C type है, आप चाहें तो दूसरा भी ले सकते हैं। ये जो माउस है वो 300 रुपये की प्राइस रेंज में बहुत मस्त है।
इसकी क्वालिटी, लुक एंड फील सब कुछ बहुत अच्छा है। तो thank you so much for watching this video.